हेलो बच्चों, I am Amit Bijarnia, your physics teacher at competishun. I hope आपके दो जेईई मेन के जो अटैम्प्ट हैं वो बढ़िया गए होंगे। आप अपनी जेईई मेन के आगे की पढ़ाई भी अच्छी कर रहे होंगे, बट ऑफ कोर्स आप सबके दिमाग में आईआईटी एडवांस भी होगा ही होगा। जेईई मेन और आईआईटी एडवांस में की जो पढ़ाई है उसमें किस तरह से हम लोगों को बैलेंस बना के चलना है, आईआईटी एडवांस की पढ़ाई जो करनी है उसमें हमें कौन और किन बातों का ध्यान रखना है जेईई मेन के अलावा, और आईआईटी एडवांस का एग्जाम किस तरह से जेईई मेन से डिफरेंट है और उसके लिए हमें एग्जाम में किन किन बातों का ध्यान रखना है, इन सब बातों को हम थोड़ा डिस्कस करते हैं। काफ़ी दिनों से बच्चे कह भी रहते हैं कि सर इन बातों को डिस्कस करना है, मुझे ही टाइम नहीं मिला था इसलिए थोड़ा सा लेट हो गया। तो चलिए एक एक करके सारी बातों को डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात कि आईआईटी एडवांस 2021 में रफली आज से अगर देखें तो 70 डेज़ के आसपास का समय बचा है, 75 डेज़ के आसपास समय बचा है। इस टाइम में आपको ऑफ कोर्स दो जेईई मेन के एग्जाम भी देने हैं, बिटसेट का एग्जाम भी देना है। तो आपको पहले तो एक कॉल लेनी पड़ेगी कि एग्जैक्टली मुझे आईआईटी एडवांस की तैयारी करनी है या नहीं करनी है। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि सबसे पहले किस बच्चे को आईआईटी एडवांस की प्रिपरेशन करनी चाहिए। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बिल्कुल इंक्लाइंड होते हैं कि सर मैं तो शुरुआत से आईआईटी एडवांस की पढ़ाई कर रहा हूँ, इलेवेंथ क्लास से ही आईआईटी एडवांस की पढ़ाई कर रहा हूँ, जेईई मेन तो मैं सिर्फ और सिर्फ एज ए स्क्रीनिंग एग्जाम की तरह कंसिडर कर रहा हूँ। हो सकता है कि मेरे इस एग्जाम के अंदर उतने अच्छे नंबर ना हो, लेकिन मेरी ऐसी फीलिंग है कि मैं आईआईटी एडवांस में अच्छा करूँगा। ऐसे बच्चे तो ऑफकोर्स आईआईटी एडवांस की पढ़ाई पहले से भी कर रहे हैं, वो अपनी कंटिन्यू करें करें। लेकिन इन जनरल, इन जनरल किन बच्चों को अब धीरे धीरे आईआईटी एडवांस की तरफ इंक्लाइंड होना चाहिए, मैंने इसके लिए एक सिंपल सिंपल सी बातें लिखी है कि जनरल कैटेगरी में किसी बच्चे की अगर रफली 97 परसेंटाइल से अगर ज़्यादा है तो वो धीरे धीरे अपनी पढ़ाई को आईआईटी एडवांस की तरफ इंक्लाइंड करे। ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे जिनका परसेंटाइल 95 से ऊपर है वो आईआईटी एडवांस अब धीरे धीरे सोचना स्टार्ट करें, उसकी पढ़ाई करना स्टार्ट करें, उसके सवाल करना स्टार्ट करें। ओबीसी वाले बच्चे जिनकी परसेंटाइल 93 परसेंटाइल से ऊपर है, अगेन वो आईआईटी एडवांस के बारे में सोचना, समझना, पढ़ना, लिखना, उनके सवाल करना धीरे धीरे स्टार्ट करें। एससी एसटी वाले जो बच्चे हैं अगर आपके 80 परसेंटाइल से अगर ऊपर हैं तो आईआईटी एडवांस आपके विद इन the reach है, अगर आप अच्छे से टाइम लगाएं, अच्छे से समय बिताएं तो। लेकिन आपको एक प्रॉपर बैलेंस बनाना पड़ेगा जेईई मेन की पढ़ाई में और आईआईटी एडवांस की पढ़ाई में, और ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपके एग्जैक्टली कितने परसेंटाइल है और आपके क्या एम है। जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, फॉर एग्जांपल कि आपके 99.9 परसेंटाइल है लेट्स से रफली, तो इस परसेंटाइल वाला जो बच्चा है वो मान के बैठा है कि हाँ यार मुझे बड़े आराम से अच्छी एनआईटी के अंदर अच्छी ब्रांच मिल ही जाएगी, सो मुझे अब आईआईटी एडवांस के लिए बिल्कुल ढंग से इंक्लाइंड होना चाहिए। वो पूरा का पूरा आईआईटी एडवांस की पढ़ाई करेगा, सारी पढ़ाई वो आईआईटी एडवांस ही करेगा। सिर्फ और सिर्फ जैसे जेईई मेन का एग्जाम आने वाला होगा उसे 4 या 5 दिन पहले वो सिर्फ और सिर्फ जो जेईई मेन स्पेसिफिक टॉपिक्स हुआ करते थे उनको और पढ़ लेगा, जैसे कम्युनिकेशन सिस्टम हुआ, सेट एंड रिलेशंस हुआ, सेमीकंडक्टर हुआ, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ हुआ, बायोमोलिक्यूल्स हुए, इस तरह टॉपिक को वो सिर्फ और सिर्फ जेईई मेन के एग्जाम से तीन या चार दिन या पाँच दिन पहले पढ़ना स्टार्ट कर देगा। बाकी टॉपिक तो वो ऑफकोर्स एडवांस के लिए पढ़ ही रहा था, वही topics of course JEE main में भी कॉमन ही है। सिर्फ और सिर्फ आईआईटी एडवांस जो है वो तो थोड़ा सा टफर साइड का है, इतना ही तो फर्क है, बाकी थ्योरी तो मोर और लेस सेम ही है। अगर किसी बच्चे के अगर मान लीजिए कि 99 परसेंटाइल है तो वो सोचेगा कि अरे भाई मेरी रफली ना दस हज़ार के आसपास रैंक है, काश मेरी जेईई मेन के अंदर भी अच्छी खासी रैंक बढ़ जाए और मैं आईआईटी एडवांस की पढ़ाई भी करता रहूँगा। तो ये वाला जो बच्चा है ये आईआईटी एडवांस की पढ़ाई करेगा तो सही, लेकिन साथ साथ में जेईई मेन की पढ़ाई भी कंटिन्यू रखेगा, सिर्फ आखिरी या चार पाँच या दिन के लिए छोड़ने वाला नहीं है, वो कंटिन्यू रखेगा। किसी बच्चे के अगर मान लीजिए कि 97 परसेंटाइल है तो वो कहेगा कि सर मेरी रैंक तो रफली ना थर्टी थाउजेंड के आसपास कन्वर्ट हो रही है, तो सर मुझे क्या करना चाहिए? बट आपको तो, तो ऑफकोर्स पहले एक बार एनआईटी तो पकड़नी चाहिए। तो ऐसे केस में आपको पूरे दिन के अंदर आधे टाइम एनआईटी की पढ़ाई करनी चाहिए, सॉरी आधे टाइम जेईई मेन की पढ़ाई करनी चाहिए और आधे टाइम आपको अपनी आईआईटी एडवांस की पढ़ाई करनी चाहिए। तो आपकी जो परसेंटाइल है या फिर आपकी जो पोजीशनिंग है उसके हिसाब से आप डिसाइड करेंगे आपको कितना समय आईआईटी एडवांस के लिए देना और कितना आपको जेईई मेन के लिए देना है। ठीक, अगली बात बहुत इंपॉर्टेंट सी बात, हम इसमें स्टेप बाय स्टेप इस बात को डिस्कस करेंगे कि जेईई मेन में और आईआईटी एडवांस में क्या अंतर है और उन अंतरों के कारण, उन डिफरेंसेस के कारण हमने जो आज तक जेईई मेन की पढ़ाई की है उसको आईआईटी एडवांस की अगर पढ़ाई अगर मैं करनी हो तो हमें अपने अंदर किस किस प्रकार के चेंजेस लाने पड़ेंगे। स्पेसिफिकली टॉपिक वाइज हम सारी सारी बातों को डिस्कस करते हैं, पॉइंट वाइज डिस्कस करते हैं। जेईई मेन का जो पेपर है, जैसे तुम जानते हो कि बेटा सिर्फ और सिर्फ एक पेपर, वो भी तीन घंटे का, या तो वो नौ से बारह होगा या तीन से छः होगा। लेकिन हमारे आईआईटी एडवांस का जो पेपर है वो तो एक ही दिन में दो बार होगा, तो ऑफकोर्स उसमें छः घंटे लगेंगे। इसका मतलब यह भी हो गया कि आज तक ऐसा हो सकता था कि हम दिन में सिर्फ और सिर्फ एक बार तीन घंटे बैठते हों पढ़ने के लिए लगातार, लेकिन अब हमें हमारे हमारे टाइम टेबल को इस तरह से चेंज करना पड़ेगा कि हम दिन में कम से कम दो बार तीन तीन घंटे लगातार बैठें, और ख़ास तौर से नौ से बारह और दो से पाँच या तीन से छः, क्योंकि हमारे दिमाग को हमें ट्यून्ड करना है कि अब वो दिन में तीन घंटे लगातार नहीं बल्कि तीन तीन घंटे दो बार लगातार ढंग से बैठ सके, तभी हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक उस हिसाब से ट्यून्ड होगी, तभी जाके हम मेंटली फिजिकली रेडी रहेंगे छः घंटे का एग्जाम एक ही दिन में देने के लिए। तो ये बड़ा डिफरेंस है, छोटा डिफरेंस नहीं है। एक दिन में तीन घंटे का एग्जाम देने के मुकाबले एक दिन में छः घंटे का एग्जाम, मतलब तीन तीन घंटे में दो बार एग्जाम देना, उससे कहीं गुना मुश्किल है। तो पहले से अपने आप को ट्रेन करें इस तरह से कि हम दिन में कम से कम दो बार तो तीन तीन घंटे जरूर बैठे। अगला डिफरेंस बड़ा सिलेबस का। सिलेबस की अगर बात करें तो जेईई मेन का जो सिलेबस है वो रफली इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की जो एनसीईआरटी है वो है। आईआईटी एडवांस के सिर्फ अगर सिलेबस की ही बात करें, सिर्फ सिलेबस की बात करें तो वो एनसीईआरटी का जो सिलेबस जेईई मेन का था उससे हल्का सा कम है, थोड़ा सा कम है। जैसे मैंने कहा कि सेमीकंडक्टर नहीं है, कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं है, मेरे ख्याल से सेट एंड रिलेशंस नहीं है, मैथमेटिकल रीजनिंग नहीं है, बायोमोलिक्यूल्स नहीं है, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ नहीं है। तो थोड़ा सा वो वाला डिफरेंस है। जो बच्चे जेईई मेन और आईआईटी एडवांस की पढ़ाई के बीच में बैलेंस बनाना चाहते हैं वो ध्यान रखें कि जेईई मेन के लिए आपको स्पेसिफिकली ये वाले टॉपिक्स आपको एक्स्ट्रा पढ़ने पड़ेंगे। बाकी आपके आईआईटी एडवांस की जो पढ़ाई है वो बड़े आराम से सफिशिएंट है आपके जेईई मेन के एग्जाम को फोड़ने के लिए। उन टॉपिक्स का आप खास तौर से ध्यान रखें। हालांकि आईआईटी एडवांस के अंदर जो सिलेबस लिखा रहता है वो सिर्फ और सिर्फ नाम का ही लिखा रहता है। आईआईटी एडवांस में पूछ तो कुछ भी सकते हैं। कभी अगर आपने देखे हो तो आईआईटी एडवांस ने इवन कॉम्प्रिहेंशन पूछ रखा है मेटा मटेरियल पे। मेटा मटेरियल सिलेबस में ही नहीं है। सिलेबस में क्या बेटा, कभी नाम भी नहीं सुना होगा बहुत सारे बच्चों ने, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आईआईटी एडवांस जो है वो सिलेबस के बजाय कॉन्सेप्ट्स पर ज़्यादा विश्वास रखता है। हो सकता है कि वो स्पेसिफिक जो टॉपिक है, जो नाम है, वो सिलेबस में ना हो, लेकिन उसका सवाल करने के लिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट चाहिए वो आपके सिलेबस में हो। तो आईआईटी एडवांस का सिलेबस भले ही जेईई मेन से हल्का सा कम हो, बट आईआईटी एडवांस पूछ कुछ भी सकता है, ठीक है। तो इसके लिए आप प्रिपेयर्ड भी रहें और अपने आप को प्रिपेयर्ड करते भी रहें। अगला डिफरेंस, जेईई मेन का जो पेपर है, आप लोगों को इस बात का ध्यान रखना है कि वो थोड़ा सा रिलेटिवली ईजियर साइड में रहा है। इस साल के मैथमेटिक्स के कुछ पेपर्स को छोड़ दिया जाए तो आप रफली कह सकते हो कि 70% जो क्वेश्चंस हैं वो आपकी ईजी रहे और 30 क्वेश्चंस जो हैं, 30% क्वेश्चंस जो है वो मॉडरेट टू टफ रहते हैं इन जनरल जेईई मेन के अंदर। आईआईटी एडवांस में इस बात का ध्यान रखें कि सिर्फ और सिर्फ 20% सवाल ही आसान होंगे, सिर्फ 20% सवाल ही आसान होंगे, 30% के आसपास सवाल आपके मॉडरेट होंगे और 50% के आसपास आपके सवाल जो होंगे वो टफ होंगे। ध्यान रखना इस बात का, दो बातों का खास तौर से ध्यान रखना है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये वाला इजी और ये वाला इजी सेम लेवल है, मैं ये नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि इस पेपर के अंदर जितने क्वेश्चंस हैं उनमें से 20% रिलेटिवली आसान है। इसका इजी जो है वो अभी भी जेईई मेन के इजी के मुकाबले टफ ही होगा, ठीक है। तो ये मत सोचना कि सर एग्जैक्टली इसी लेवल के सवाल आएंगे, नहीं नहीं, कोई इक्का दुक्का आ जाए तो अलग बात है, अदरवाइज बट ऑफकोर्स इसके इजी भी जो होंगे वो जेईई मेन के इजी से तो टफ ही होंगे, ऑब्वियस बात है। एक बात का खास तौर से आप और ध्यान रखें, जब मैंने कहा कि 20% क्वेश्चंस जो हैं वो ईजी होंगे, तो साथ में एक डेटा और याद रखें कि आईआईटी एडवांस का जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी का लास्ट ईयर, वो लगभग लगभग 17% के आसपास ही गया था। इसका मतलब पेपर के अंदर अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इजी क्वेश्चंस अगर ट्राई करूं तब भी मैं काफ़ी हद तक अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता हूं। हालांकि मैं बहुत क्लियर कर दूं कि 17% मार्क्स आने पर आपको आईआईटी नहीं मिल रही थी, 17% मार्क्स आने पर आपको आईआईटी जेईई क्वालिफाइड बोला गया था। आईआईटी मिलना जो स्टार्ट हुई थी वो तो रफली बड़ा 31-32% के आसपास स्टार्ट हुई थी, तो हमें उतने नंबर तो लाने ही पड़ेंगे। इसलिए हमें ऑफकोर्स मॉडरेट क्वेश्चंस भी करने पड़ेंगे और अगर समय मिलता हो तो टफ क्वेश्चंस भी हमें ट्राई करने पड़ेंगे। अगला डिफरेंस है बट ऑफकोर्स की सवाल जो है वो किस किस तरह के पूछते हैं। जेईई मेन के जो सवाल हैं वो बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट पर बेस पूछते हैं, फॉर्मूला बेस्ड सवाल पूछते हैं, कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं होती। आईआईटी एडवांस का जो सवाल होता है बेटा ऑफ कोर्स उसके अंदर मल्टीपल फॉर्मूले, मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स लगातार चेन के अंदर, सीरीज के अंदर लगा रखे होते हैं। जेईई मेन का जो एक सवाल होगा वो इन जनरल एक कॉन्सेप्ट या फिर एक फॉर्मूले से बन जाता है, लेकिन आईआईटी एडवांस का जो एक क्वेश्चन होगा वो एक फॉर्मूले से नहीं बनेगा। उसमें इससे, इस गिवन इंफॉर्मेशन से ये निकाला, इससे ये निकाला, इससे ये निकाला, तब जाके आंसर आता है। रफली तीन या चार फॉर्मूले लगाने के बाद, रफली तीन या चार कॉन्सेप्ट्स लगाने के बाद, रफली तीन या चार स्टेप करने के बाद हम एक्चुअल सिचुएशन पर पहुंचते हैं। डायरेक्ट नहीं पूछ रखा होता। रफली मैं अगर कहना चाहूं तो ऐसा कह सकता हूं कि तीन या चार जेईई मेन के जो सवाल हैं उनके जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको ऐसे सीरीज में लगाकर आईआईटी एडवांस का एक सवाल बनता है। सो आपका दिमाग पहले से ट्यून्ड रहना चाहिए कि इस बार सवाल जो होंगे वो उतने डायरेक्ट नहीं होंगे, लेकिन हाँ सवाल जैसे आपने पढ़ा आपके दिमाग में पिक्चर क्लियर हो जानी चाहिए कि हाँ मैं इससे ये निकाल लूंगा, इससे ये निकाल लूंगा, इसका कॉन्सेप्ट ये मैं इससे ये निकाल लूंगा और इससे मैं आंसर निकाल लूंगा। तो सवाल को रीड करते करते आपके अंदर एक तरह से मैप के अंदर पूरा, सॉरी माइंड के अंदर अपने आप एक मैप बन जाना चाहिए कि मैं इससे ये, इससे ये, इससे ये निकाल लूंगा, इससे हमारा काम बन जाएगा। तो एक बड़ा डिफरेंस है बड़ा ऑफकोर्स। जो हमारा जेईई मेन है उसमें सिर्फ और सिर्फ दो ही तरह के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, single choice question and integer type questions. लेकिन अगर हम आईआईटी एडवांस की बात करें तो उसके अंदर तरह तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं, more than one correct questions भी पूछते हैं, मैच the columns भी पूछते हैं, मैट्रिक्स मैच भी पूछते हैं, कॉम्प्रिहेंशंस भी पूछते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यूज भी पूछते हैं और सिंगल चॉइस क्वेश्चंस अगर उनका, उनकी हम पर खास कृपा रही तो सिंगल चॉइस क्वेश्चन भी पूछ लेंगे। Otherwise but of course more than one correct, match the columns, comprehensions, matrix match, numerical values, इस तरह के सवाल अक्सर पूछना ज़्यादा पसंद करते हैं। जेईई मेन का जो पेपर था उसके अंदर आपने बड़ा इस बात को नोटिस भी किया होगा कि स्पीड और एक्यूरेसी ज़्यादा वर्क करती है। पेपर तो आसान पूछते हैं अक्सर, और पेपर आसान पूछते हैं तो जिन बच्चों की स्पीड अच्छी होती है, एक्यूरेसी अच्छी होती है, वो बाकी बच्चों के मुकाबले बेटर कर पाते हैं। जैसे अगर बात करें तो एटीन्थ मार्च का जो second shift, sorry morning shift वाला पेपर था वो ऑफकोर्स आसान था। जिन बच्चों की स्पीड अच्छी थी, जिन बच्चों की एक्यूरेसी ज़्यादा थी, वो ऑफकोर्स उस ईजी पेपर के अंदर बाकी लोगों के मुकाबले तीस चालीस नंबर ज़्यादा ले आए और ऑब्वियस बात है कि उनकी परसेंटाइल बाकी लोगों के मुकाबले काफ़ी अच्छी भी आई है। तो JEE Main is more about speed and accuracy, BITSAT is even more about speed and accuracy. But IIT Advance की अगर बात करें तो इनका जो मेन फोकस है वो इस बात पे है कि बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए और सवाल जो है उसको देखते ही वो इस बात का आइडिया लगा ले कि इसके अंदर एग्जैक्टली कौन सा कॉन्सेप्ट लगना है। जेईई मेन का सवाल देखकर इस बात का आइडिया लग जाता है कि इसमें ये वाला फॉर्मूला या फिर ये वाला कॉन्सेप्ट लग जाएगा। लेकिन आईआईटी एडवांस का जो सवाल है उसके अंदर कॉन्सेप्ट छुपा होता है, उसके अंदर फॉर्मूला छुपा होता है, आपको सोचना पड़ता है, दिमाग लगाना पड़ता है, आपको इस बात को इमेजिन करना पड़ता है कि इसके अंदर कौन से कौन से कॉन्सेप्ट छुपे हो सकते हैं, उन कॉन्सेप्ट्स को एक्सट्रैक्ट करना होता है और तब जाके आप सवाल कर पाते हैं। और अगर आपको ऐसा लगे कि आपने आ, उस सवाल के कॉन्सेप्ट को एक्सट्रैक्ट नहीं कर पा रहे हो तो कोई बात नहीं, उसको लीव कर दीजिए, आप अगले सवाल पे मूव कर जाइए। तो इस बात का बहुत बड़ा डिफरेंस है कि जेईई मेन में स्पीड और एक्यूरेसी जो है वो की है, और आईआईटी एडवांस की अगर बात करें तो आपकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं या फिर सवालों के अंदर कॉन्सेप्ट्स को ढूँढने की जो स्किल्स हैं वो ज़्यादा प्राइम है। अपनी पढ़ाई को हम इस तरह से मोल्ड करेंगे कि हमारी problem problem solving skills better हो, ऑफकोर्स हमारा जो कॉन्सेप्ट एक्सट्रैक्ट करने हमें सवालों के अंदर वो लगातार हमारी स्किल्स लगातार धीरे धीरे बढ़े। नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जेईई मेन जो है वो काफ़ी प्रेडिक्टेबल होता है। हमें पहले से पता होता है कि हाँ भाई 30 सवाल आएंगे, 20 सवाल सिंगल चॉइस होंगे, 10 सवाल इंटीजर टाइप होंगे, उन 10 में से 5 करने हैं, एंड that's it. हमारा जो आईआईटी एडवांस का जो पेपर है वो टोटली अनप्रेडिक्टेबल है। हमें नहीं पता कि कितने सवाल पूछेंगे, इस बार मैच दो कलम पूछेंगे भी या नहीं पूछेंगे। मैच दो कलम भी अगर पूछेंगे तो क्या वो ए बी सी डी, इधर P Q R S T, one will match with one पूछेंगे या फिर one can match with many पूछेंगे। इस साल कॉम्प्रिहेंशंस पूछेंगे भी या नहीं पूछेंगे, कॉम्प्रिहेंशंस में नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, किसी बात का हमें कोई आइडिया नहीं है। ये आइडिया हमें सिर्फ और सिर्फ उस एग्जाम को देने पर ही लगेगा, इंस्ट्रक्शंस पढ़ने पर ही लगेगा। तो एग्जाम टोटली अनप्रेडिक्टेबल है, आप पहले से कोई मन बनाकर नहीं जा सकते कि ऐसा ऐसा सवाल पूछेंगे। जैसे लास्ट ईयर की अगर बात करें तो हर साल कॉम्प्रिहेंशन पूछते थे, हर साल पूछते हैं, और कॉम्प्रिहेंशंस तो एक तरह से ट्रेडमार्क थे आईआईटी एडवांस के, उन्होंने लास्ट ईयर कॉम्प्रिहेंशन नहीं पूछे। लेकिन इस बात का मतलब बिल्कुल नहीं कि इस साल कॉम्प्रिहेंशन नहीं पूछेंगे, हो सकता है कि फिर से कॉम्प्रिहेंशन पूछ ले। कई सालों तक सिंगल चॉइस क्वेश्चन नहीं पूछे, फिर बीच में सिंगल चॉइस क्वेश्चन पूछ लिए। कई बार बीच में मैच दो कलम जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ए बी सी डी जो है वो सिर्फ एक से मैच करेगा, या तो पी से मैच करेगा या क्यू से मैच करेगा। और कई बार ऐसा हुआ है कि A can match with many, B can match with many. तो ऐसे केस के अंदर इस बात को जरूर ध्यान रखें कि ना तो हमें इंस्ट्रक्शंस पता है और ना ही हमें किसी प्रकार की मार्किंग स्कीम पता है, ना ही हमें यह पता है कि किस किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। लेकिन इसमें घबराने वाली बात तो बिल्कुल है ही नहीं। ऐसा थोड़ी कि सिर्फ और सिर्फ हमें नहीं पता, किसी को नहीं पता। हाँ, हम बाकी लोगों के मुकाबले ज़्यादा स्मार्ट हैं, ज़्यादा शार्प हैं, तो हम इंस्ट्रक्शंस को बहुत प्यार से पढ़ेंगे, हम जो मार्किंग स्कीम है उसको बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे और उससे अंदाज़ा लगा लेंगे कि हाँ यार कौन से कौन से सवाल ज़्यादा स्कोरिंग है, कौन से कौन से सवाल फंसाने वाले हैं, कहाँ कहाँ मैं अच्छे नंबर लेके आ सकता हूँ और कहाँ कहाँ मैं फंस सकता हूँ। It all depends on how you tackle the instructions and the marking scheme. Okay, तो इस बात का ध्यान रखें कि JEE IIT Advanced is totally unpredictable and JEE Main is clearly predictable. बिल्कुल पता होता है कि हमें एग्जैक्टली कैसे कैसे किस किस तरह के सवाल पूछने वाले हैं। आईआईटी एडवांस में हम लोगों को आइडिया नहीं होता। मुझे पढ़ाते हुए हो गए बारह साल, तो फिर भी कोई बच्चा मुझसे पूछ लेगा कि सर इस साल कॉम्प्रिहेंशन पूछें क्या नहीं पूछें क्या, मैं हाथ खड़ा कर दूंगा कि बेटा मुझे नहीं पता। मैं तो ये जरूर कहूंगा कि हाँ तेरी एग्जाम गिविंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, तेरे को कॉन्सेप्ट्स की गहराई पता ही होनी चाहिए। अगर तुझे कॉन्सेप्ट की गहराई पता होगी तो वैसे नहीं पढ़ लेगा, चाहे कॉम्प्रिहेंशन आए तब भी कर लेगा, अगर मैथ्स तो आएगा तब भी कर लेगा। अगर तेरे को एग्जाम गिविंग स्किल्स तेरी अच्छी है, तेरे को अगर कॉन्सेप्ट आते हैं, तो फिर किसी भी टाइप का सवाल क्यों आए तुम अच्छा ही करोगे, बुरा क्यों करोगे, है ना? तो इसलिए मैं पहले से बोल दूं कि ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही ऐसा है, सभी बच्चों के लिए वो पूरा पूरा एग्जाम जो वो अनप्रेडिक्टेबल है और आप बिल्कुल बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, बिना किसी प्री नोशन के जाएं, जैसा एग्जाम आए उसको एग्जैक्टली उसी हिसाब से ही दे। I hope it's okay. आगे चलिए बेटा, नेक्स्ट is अगले 70 दिन के अंदर हम पढ़ाई के अंदर क्या-क्या कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सिंपल बेसिक बेसिक बातें हैं जो आपको पता भी हैं, but I have to state them. अगले, मैं रफली ऐसा कर रहा हूं कि नियरली 70 डेज हैं, एक अच्छा टाइम टेबल बनाए, अच्छा फिजिबल टाइम टेबल बनाए। फिजिबल मतलब ऐसा जिसको तुम फॉलो कर सको, ऐसा नहीं कि ऐसा टाइम टेबल बना लिया कि हाँ मैं दिन में 15 घंटे पढ़ूंगा और दिन में रोज 10 घंटे सोते हो, तो ऐसा कैसे चलेगा, ठीक है। ऐसा टाइम टेबल बनाए जो आप फॉलो कर सको। टाइम टेबल बनाने के बावजूद बच्चों को एक बार ऐसा लगता है कि सर मैंने पढ़ने के लिए 10 घंटे निकाले थे, मैंने ऐसे 10 घंटे पढ़ने की कोशिश भी की, लेकिन कुछ आउटपुट नहीं आया। आउटपुट इसलिए नहीं आया क्योंकि तुमने टाइम को लीक किया। You leaked the time. एक एक मिनट तुमने लगातार लीक करते गए, वो टाइम लगातार निकलता गया, निकलता गया, निकलता गया, और ऐसे करते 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 तुम्हारा पूरा दिन निकल गया। तो 10 घंटे की जो पढ़ाई है वो ढंग से करें। अगर 10 घंटे आपने टाइम निकाले हैं तो ये 10 घंटे की पढ़ाई ढंग से करें, हर एक एक मिनट को वैल्यू करें। अगर आप चाहते हो कि आपने जितना प्लान बनाया उसमें आप इफेक्टिवली पढ़ पाए, तो you have to be the master of your minutes. आपको एक एक मिनट का हिसाब रखना पड़ेगा। अगर आपने सोचा कि अभी चलो आईपीएल का स्कोर देख के आता हूं, वहां पर स्कोर देखने गए और 20 मिनट लग गए, अरे अच्छा चलो एक बार व्हाट्सएप खोल लेते हैं, फिर व्हाट्सएप खोलते खोलते हमारे बैच के ग्रुप में क्या क्या चल रहा है वो देखने लग गए, फिर चला चलो इंस्टाग्राम देख लेते हैं, इंस्टाग्राम देखते देखते बहुत देर तक ऐसे निकाल दिया, यूट्यूब पर गए, अगेन यूट्यूब पर गए तो किसी सवाल के चक्कर में थे और फिर उस यूट्यूब के अंदर लग गए 2 घंटे। तो इस तरह से बात नहीं बनेगी। You have to be the master of your minutes. आपको एक एक मिनट, एक एक सेकंड की वैल्यू रखनी पड़ेगी, तभी आपकी कोई वैल्यू बन पाएगी। सो प्लीज अगर आप टाइम टेबल बनाते हो और उस टाइम टेबल में अगर आप एफिशिएंसी चाहते हो कि एफिशिएंसी आए, तो आपको ध्यान रखना है इस बात का कि you have to master of your minutes. आपको एक एक सेकंड, एक एक मिनट का हिसाब रखना पड़ेगा, at least for next 70 days. अगली बात, बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपको अब अपने बॉडी माइंड को ट्यून्ड करना है एग्जाम के हिसाब से। आईआईटी एडवांस का अभी तक बेटा टाइमिंग तो नहीं आई है मेरे ख्याल से ना, रफली मैं ऐसा कह दूं कि शायद 9 से 12 और 2 से 5 हर साल इसी टाइम पर एग्जाम होता है। इन 6 घंटों के अंदर आपका दिमाग सबसे बेस्ट काम करना चाहिए, आपका दिमाग बिल्कुल एकदम अपने पीक पे होना चाहिए उस टाइम पे। You shouldn't be feel sleepy in these 6 hours, you shouldn't be feeling fatigue in these 6 hours. So अपने दिमाग को आज से ट्यून्ड करो, एक्सरसाइज करो, अपने दिमाग को, अपने बॉडी को, अपने साइकिक को इस तरह से चेंज करो कि उन 6 घंटों के अंदर वो बेस्ट काम करें। इसलिए रात में सो अच्छे से, 7 घंटे, 7.5 घंटे, जो भी आपका टाइम टेबल हो इस तरह से बनाए कि रात में सोना है एक बार में, और दिन में ऑफकोर्स पूरे टाइम जागना है, क्योंकि एक्चुअल एग्जाम वाले दिन पूरे दिन जागना है। इसलिए और, और अगेन 9 से 12 लगातार रोज बैठना है 3 घंटे पढ़ने के लिए, 2 से 5 लगातार रोज बैठना है 3 घंटे। उस 3 घंटे के लिए आप अपने क्वेश्चंस लेके आ जाइए, कोई मॉक टेस्ट ले लीजिए। किस दिन सोचे कि आज मैं सिर्फ और सिर्फ एचसीबी के ऑब्जेक्टिव 2 करूंगा, मोर देन 1 क्रेडिट क्वेश्चन जो है वो सारे के सारे निपटाऊंगा, और 3 घंटे में जितने क्वेश्चंस बनते हैं, जितने चैप्टर बनते हैं वो सारे निपटा दो। फिर अगले दिन बैठे, जितने बचे थे और कर लिए, लेकिन लगातार 3 घंटे बैठो। उस 3 घंटे में कोई पॉज मत लो, कोई गाना मत सुनो, कोई और तरह का डिस्ट्रैक्शन मत रखो। लगातार 3-3 घंटे बैठने की आदत आपको डालनी पड़ेगी। शुरुआत में दिक्कत आएगी, पहले दिन दिक्कत आएगी, 2 दिन दिक्कत आएगी, 3 दिन दिक्कत आएगी, 7 दिन के अंदर अंदर आप बिल्कुल ट्यून्ड हो जाओगे इन 6 घंटों के अंदर बढ़िया पढ़ाई करने के लिए। बाकी टाइम आप एक एक घंटे बाद उठ जाएं, है ना, आधे घंटे बाद उठ जाए, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये 6 घंटे हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रात को अच्छे से सोएं और दिन में कम से कम इन 2 टाइम के लिए आप जरूर आराम से प्लान करें कि आप इन 6 घंटे लगातार बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के कंटिन्यूसली पढ़ाई करें, 9 to 12 and 2 to 5। अगली बात बेटा, next is plan your studies such that it develops conceptual clarity. मैं कई बार बोल चुका हूं, आईआईटी एडवांस का एग्जाम डायरेक्ट नहीं होगा, सवाल डायरेक्ट नहीं होगा, उसमें कॉन्सेप्ट छुपे होंगे। जब तक आपको कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी नहीं होगी तब तक आपसे आईआईटी एडवांस का सवाल नहीं बनेगा। मतलब मॉडरेट और टफ वाला, इजी वाला तो फिर भी बन सकता है, लेकिन मॉडरेट और टफ वाला सवाल जो है वो तभी बनेगा जब आप उस सवाल की गहराई जानते होंगे, जब आप उस सवाल को अंदर तक जानते होंगे। कोई बच्चा जो है वो लेंस को सिर्फ इस तरह से मानता है कि ये लेंस है, ये इसकी फोकल लेंथ है, और ऑब्जेक्ट और इमेज जो है उन दोनों के बीच में रिलेशन सिर्फ और सिर्फ इतना सा होता है कि one by V minus one by U is equals to one upon F. लेकिन जो बच्चा लेंस की एग्जैक्ट थ्योरी जानता है, जो उसको डेरिवेशन तक जानता है, वो इस बात को समझता है कि लेंस जो है ये अपने आप में सिर्फ और सिर्फ एक कर्व्ड सरफेस इधर और एक कर्व्ड सरफेस इधर, इनका कॉम्बिनेशन है। और वो जो कर्व्ड सरफेस पे जो फॉर्मूले हुआ करते थे N two by V minus N one upon U is equals to N two minus N one upon R, वो फॉर्मूले 2 बार लगाने के बाद हमारे पास ये एक्सप्रेशन आया। उस पूरी डेरिवेशन को ढंग से समझता है सिर्फ वही बच्चा आईआईटी एडवांस का बढ़िया सवाल कर पाएगा। क्योंकि आईआईटी एडवांस का सवाल जो होगा वो जेईई मेन के सवाल जैसा ऐसा नहीं होगा कि ऑब्जेक्ट यहां इमेज यहां, सॉरी ऑब्जेक्ट यहां इमेज कहां। आईआईटी एडवांस का सवाल ऐसा होगा कि ये लेंस है, इस तरफ मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 है, यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2 है और यहाँ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 3/2 है। अब बताओ सवाल कैसे करोगे? हमने जो फॉर्मूला याद कर रखा था वो तब के लिए याद कर रखा था जब सारा का सारा मीडियम सेम हो। अब दोनों तरफ मीडियम अगर अलग है तो अब बच्चे के लिए वो कॉन्सेप्ट काम आएंगे कि इस सरफेस से रिफ्रैक्शन होगा, उससे जो इमेज बनेगी वो इस सरफेस से जो रिफ्रैक्शन होगा उसके लिए वो ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। जो इस बात की गहराई समझता होगा सिर्फ और सिर्फ वही इस तरह के सवाल कर पाएगा। ये तो मैंने एक एग्जांपल दिए हैं, ऐसे, ऐसे बहुत सारे एग्जांपलों से मैं पूरा दिन रात निकाल सकता हूं कि जेईई मेन क्या पूछता है और आईआईटी एडवांस क्या पूछता है। तो आईआईटी एडवांस जो सवाल पूछता है उसके लिए कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत जरूरी है, और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी तभी अच्छी होगी जब आप हर बात को बिल्कुल डेरिवेशन से जानोगे।
आपके दिमाग में हर चीज क्लियर होगी कि सिर्फ और सिर्फ one by V minus one by U equals one upon F है, वो तो ऊपर ऊपर से दिख रहा है, उसके अंदर कहानी बहुत सारी है और मुझे वो सारी कहानी पता है, वो सारी कहानी पता है, तब जाके आप आईआईटी एडवांस के टफ वाले सवाल भी बड़े आराम से कर सकते हो। वो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपके अंदर होनी चाहिए और वो ऑफकोर्स आएगी। इसलिए मैंने कहा कि आप अपनी पढ़ाई को इस तरह से मोल्ड करें। सर कैसे मोल्ड करें? डेरिवेशंस देखें, हर बात को गहराई से, जैसे क्लास में पढ़ाया गया ना बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे वैसे समझें कि सर ने डेरिवेशन ऐसे तो नहीं कराए होंगे कि मेरा बच्चा सिर्फ और सिर्फ बोर्ड का एग्जाम देने जाएगा। सर ने डेरिवेशन जरूर इसलिए कराए होंगे सर हर कॉन्सेप्ट्स को रिलेट करते करते इतनी बड़ी चीज बिल्ड कर रहे हैं। हम सीधा फाइनल रिजल्ट याद न रखें, सारे स्टेप्स याद रखें, सारी कहानी याद रखें, सारे फ्लो को याद रखेंगे और सारा फ्लो हमारे दिमाग में सेट रहेगा, हमें चीजें समझ में आएंगी तो हम सारा सवाल कर सकते हैं। तो सारी कहानी इस कॉन्सेप्ट्स की है। तो कॉन्सेप्ट्स पर विश्वास सबसे ज्यादा रखें, everything will follow you, everything will. जो आपके कॉन्सेप्ट्स का फ्लो है, जो क्लास में पढ़ाया गया उस पूरे फ्लो के साथ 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 चलें। सिर्फ फाइनल रिजल्ट पर विश्वास ना करें। फाइनल रिजल्ट पर विश्वास रखकर आप जेईई मेन में अच्छी परसेंटाइल ला चुके हो भाई, उसका काम खत्म हो गया एक तरीके से। हाँ, अगले वाले जो दो जेईई मेन है या फिर बेटसेट का एग्जाम है उसमें अगेन ये जो फाइनल रिजल्ट है काम आएगा, लेकिन जो बीच में पूरी कहानी बताई गई थी, जिस कहानी से सारी की सारी चीजें रिजल्ट्स प्रूव किए गए थे, वो सारी कहानी किस लिए थी कि आपके कॉन्सेप्ट्स बेटर हों, और उन कॉन्सेप्ट से ही हम आईआईटी एडवांस का एग्जाम फोड़ पाएंगे, रिजल्ट से नहीं फोड़ पाएंगे, सिर्फ फॉर्मूला से नहीं फोड़ पाएंगे। चलिए बेटा अगली बात, next is proper short notes बनाएं। जब भी पढ़ें साइड में एक कॉपी रखें, उसमें लगातार शॉर्ट नोट्स बनाते रहें। जब भी आपको कोई फॉर्मूला पसंद हो, कोई कॉन्सेप्ट पसंद हो, कोई थ्योरम पसंद हो, कोई बात पसंद हो, कोई ऐसी चीज़ पसंद हो जो आप आज तक गलत लगा रहे थे और आपको पता लगा कि नहीं इसको ऐसे नहीं ऐसे लगाना होता है, उसको भी ढंग से लिखें। रेगुलर रिवीजन करें, अच्छे से बढ़िया से इत्मीनान से रिवीजन करें। जब भी समय मिले रिवीजन करें, 5 दिन में, 6 दिन में, वीक में एक बार, जब भी आपको समय मिले रिवीजन करें। रिवीजन करने के लिए आप लोग हमारे कंपटीशन का भी जो एडवांस्ड का लास्ट लैप है, एडवांस्ड का जो लास्ट लैप है वो भी कर सकते हो। उसके अंदर रफली फिजिक्स में 24 D U Ps, chemistry में 24, मैथ्स में 24 डी यू पीज हैं और हर डी पी के अंदर मेरे ख्याल से 25 के आसपास क्वेश्चंस हैं। सारे के सारे सवाल जो हैं वो आईआईटी एडवांस के सवाल हैं, आईआईटी एडवांस के टाइप के सवाल हैं, जिसके अंदर किसी भी सवाल के अंदर सिंगल कॉन्सेप्ट नहीं है, मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स हैं और वो अगेन सारे के सारे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटीज को बढ़ाने के लिए सवाल बनाए गए हैं। अगर आपको करने की इच्छा हो आप इनके थ्रू भी रिविजन कर सकते हो। जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए करने मस्ट हैं। आपने टाइम शेड्यूल को इस तरह से बांट लें कि ये जो आप लगातार 6 घंटे बैठ रहे हो, 9 से 12 और 2 से 5, इसमें से कम से कम किसी 3 घंटे के अंदर तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जरूर करें। खास तौर से 2006 के बाद जितने पेपर हैं उनको तो जरूर ही करें। 2006 के बाद जितने पेपर हैं वो आपके लिए करने मस्ट हैं, उनको पक्का करें। और उसमें से भी आ, किस दिन न्यूटन्स लॉ पढ़ रहे हो तो न्यूटन्स लॉ के सारे सवाल कर लो 2006 के बाद वाले।
किसी दिन आप मान लो जी बड़ा ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पढ़ रहे हो तो 2006 के बाद ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स सारे सवाल कर लो। किसी दिन ईएमआई पढ़ रहे हो तो 2006 के बाद जितने भी सवाल ईएमआई के अंदर है वो सारे के सारे निपटा लो। हाँ, ये जरूर है कि 2018, 19 और 20, 2018, 2019 और 2020, इन तीन सवाल, तीन, तीन लास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस हैं इनको अगर आप चाहो तो वैसे भी कर सकते हो कि एक दिन बैठे मॉर्निंग के अंदर 2018 का जो मॉर्निंग वाला पेपर था वो पूरा एक साथ निपटा दिया, इवनिंग में 2018 का इवनिंग का जो पेपर था उसे निपटा दिया, अगले दिन या फिर 4 दिन बाद 5 दिन बाद 2019 का जो मॉर्निंग वाला पेपर था वो मॉर्निंग में निपटा दिया अपन ने, शाम को 2019 का शाम वाला निपटा दिया, और किस दिन बाद में 4-5 दिन बाद 2020 का पेपर भी ऐसे हमने मॉर्निंग में मॉर्निंग वाला और इवनिंग में इवनिंग वाला निपटा दिया। तो लास्ट के 3 साल के जो पेपर है ना उनको तो पूरे के पूरे पेपर को ही करो, और उससे पहले वाले जितने हैं ना वो चाहो तो बड़ा सिर्फ और सिर्फ है ना स्पेसिफिक टॉपिक वाइज कर लो। किस दिन वेव ऑप्टिक्स पढ़ रहे हो तो वेव ऑप्टिक्स से सारे सवाल जो भी 2006 के बाद पूछे गए वो सारे निपटा दो। I hope बात समझ गए होंगे। And again one more important thing, अच्छा सोएं, अच्छा खाएं, बढ़िया से नींद लें, अच्छे से नींद लें, अच्छे से, अच्छे से खाना खाएं, फास्ट फूड बिल्कुल नहीं। अच्छा खाओगे अच्छा सोओगे तभी अच्छा दिमाग चलेगा। Next is exam giving skills की बात करते हैं। मैं आपको पहले बोल चुका हूं कि आपका आईआईटी एडवांस का जो एग्जाम है it is very different from JEE Main. JEE Main was so predictable, IIT Advance is so unpredictable. बिल्कुल नया नया है, सब कुछ नया है। और है ना जेईई मेन का जो एग्जाम था वो तो फिर भी थोड़ा मॉरल बूस्टर टाइप होता है, आईआईटी एडवांस का एग्जाम तो हमारी इज्जत उतारने पे उतार लगा हुआ है, वो तो हमें निपटाने पे लगा हुआ है, वो तो हमारी औकात दिखाना चाहता है। तो ऐसे एग्जाम से बच के निकलना है, ऐसे एग्जाम में अपनी इज्जत बचानी है तो ऑफ कोर्स बड़ा हमें अच्छे तरीके से फाइट उसमें मारनी पड़ेगी। आईआईटी एडवांस के एग्जाम में ध्यान रखना कि अब हम यहां पर 100% करने नहीं आए हैं, हम सवालों को छोड़ेंगे, हम टफ सवालों से बचेंगे, हम टफ सवालों को लीव करेंगे, हम कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस को छोड़ेंगे, तब जाकर ही हमारी रैंक बनेगी। अगर मैं आसान आसान सवाल छांटूंगा, आसान आसान सवालों पर खेलूंगा, तब जाके मेरी रैंक आएगी। I have to play on my strength. मुझे आईआईटी एडवांस के एग्जाम में अपनी स्ट्रेंथ पर फोकस करना है, सिर्फ स्ट्रेंथ पर स्ट्रेंथ पर खेलना है। अगर मैं शॉर्ट पिच बॉल को नहीं खेल पाता अच्छे से तो मैं इतना बेवकूफ थोड़ी हूं कि लगातार ऐसे हुक मारने की कोशिश करूंगा और बॉल वहीं खड़ी हो जाएगी और लोग कैच कर लेंगे। मैं वेट करूंगा कि अगर बाउंसर पे बाउंसर आ रही है, बाउंसर बाउंसर आ रही है, मुझे पता है कि एक वीक में सिर्फ, सॉरी, एक ओवर में सिर्फ और सिर्फ दो ही बाउंसर आएंगे, कोई ना कोई बॉल तो हाफ वॉली आएगी, कोई ना कोई बॉल जो होगी ना बड़ा वो तो कम से कम मेरे बैट के आगे आएगी, और जैसे वो हाफ वॉली आएगी तो उठा देंगे, अपना टाइम भी आएगा। तो ध्यान रखना कि पूरे के पूरे पेपर के अंदर कुछ कुछ सवाल बने इसलिए होंगे, कुछ ना कुछ चीज सिचुएशन बनी इसलिए होंगी क्योंकि मैं वो फंसाना चाहेंगी। हमें उन सिचुएशंस को छोड़ना है, हमें उन सिचुएशंस को लीव करना है और सारी की सारी कहानी हमें ईजी और मॉडरेट की तरफ लेके जाना है।
वो कर लिए मचा देंगे। 100% मार्क्स तो उस बच्चे के भी नहीं आ रहे हैं आईआईटी एडवांस के अंदर जिसकी ऑल इंडिया रैंक 1 आने वाली है, और वो इस बात को जानता है, उस बात को समझता है कि हाँ कोई ना कोई सवाल ऐसा होगा जो मुझे छोड़ना है, और अगर वो बच्चा भी उस सवाल के पीछे पड़ जाए जो उसको छोड़ना है तो उसकी रैंक 1 नहीं आएगी, उसकी रैंक फिर बेटा 50 आएगी, 51 आएगी, 52 आएगी। और जो रैंक 1 वाला और जो रैंक 51 वाला बच्चा उन दोनों में ये तो डिफरेंस है। हो सकता है कि इक्यानवे इक्यावन वाला तो बच्चा है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, लेकिन वो सारे सवाल करने की कोशिश कर रहा हो, और जो रैंक 1 वाला बच्चा है उसको पता है कि यार ये दो सवाल तो पंगे वाले हैं, ये तो छोड़ने ही छोड़ने हैं। जब वो आईआईटी रैंक 1 वाला बच्चा भी जब दो सवाल छोड़ रहा है तो हमें भी तो 20 सवाल छोड़ने हैं, हमें तो 20 सवाल छोड़ने हैं, हमें वो छांटने हैं कि यार ये वाले सवाल फंसाने वाले हैं, और खुश होना है कि यार ये वाला सवाल बाकी लोग कर रहे होंगे, बाकी लोग पछता रहे होंगे, मैं तब तक कोई बढ़िया सवाल करता हूं, मैं तब तक कोई आसान सवाल करता हूं, मैं तब तक कोई 4 नंबर 5 नंबर कहीं ना कहीं से कबाड़ कर लाता हूं। तो डोंट एम फॉर 100%। जब भी पेपर देखो उसका एक ब्रीफ ओवरव्यू जरूर लें, ब्रीफ ट्यूर जरूर लें। जैसे पेपर आपके सामने आए आगे नेक्स्ट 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 करते करते आइडिया लगाएं कि कौन सा कौन सा सवाल कहां कहां कैसा कैसा छुपा पड़ा है, उसी से हम सारी सारी कहानी बुनेंगे कि हमें क्या क्या करना है। पूरे के पूरे पेपर को 3 राउंड के अंदर डिवाइड करें, पेपर अटेम्प्ट को 3 राउंड के अंदर डिवाइड करें। पहले राउंड के अंदर पीसीएम के वो सारे सवाल जो तुम्हें लगता हो कि उनको देखते ही तुम्हारे मैप के, तुम्हारे दिमाग के अंदर एक मैप बन चुका है कि इससे ये निकाल लूंगा, इससे निकाल लूंगा, इससे निकाल लूंगा, कर लूंगा। और आपको ये भी लगता हो कि सारी की सारी कैलकुलेशन भी बहुत आसान आसान लग रही है। ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आपके दिमाग में मैप तो बन गया, देन आपको लगा कैलकुलेशन तो टफ है, छोड़ दो, फिलहाल छोड़ दो। आपके मन में मैप भी बन चुका है कि सवाल कैसे करना है, और आपको यह भी पता है कि इसकी जो कैलकुलेशन है इस सवाल की वो भी आसान है। इन दोनों क्राइटेरिया को अगर फुलफिल कर रहा है तो वो सवाल आसान है। पहले राउंड में मैं सारे पीसीएम के जितने सवाल आसान वाले हैं, आसान कौन से, जिनके सवालों को देखते ही हमारे दिमाग के अंदर मैप बन चुका है और इन जिनकी कैलकुलेशन आपको देखकर लग रहा है कि ये आसान है, उन सारे सवालों को निपटाना है। दूसरे के अंदर अगेन पीसीएम के जितने भी मॉडरेट क्वेश्चंस हैं उनको करना है। मॉडरेट कौन से हैं? मॉडरेट वो हैं जिनका आपके दिमाग में मैप बन चुका है, आपको पता है कि ये इससे ये करना है, इससे ये करना है, इससे ये करना है, बाकी देखते हैं क्या करना है। और साथ ही साथ आपकी जो कैलकुलेशन है वो थोड़ी सी टफर साइड की है, आपको लगता है कि हाँ मेरे को मैं कर तो लूंगा लेकिन कैलकुलेशन टफ वाली बाद में कर लेंगे। जब ये सारे हो जाएं तो राउंड 2 पर आए, और राउंड 3 में वो सवाल हैं जिनके अंदर हमारे पास फिलहाल ना तो कोई बहुत बड़ा मैप बना है, ना तो हम समझ पाए हैं कि कहां से कहां पहुंचेंगे, और ऑफकोर्स कैलकुलेशन तो बात की बात है। तो उन सवालों पर सबसे लास्ट में आए। हाँ, उन सवालों को 2 बार पढ़ोगे, 3 बार पढ़ोगे तो आइडिया धीरे धीरे लगना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि इन इनसे स्टार्ट कर दें, स्टार्टिंग तो हमें इनसे ही करनी है। अगर इनमें से किसी से स्टार्ट कर दिया तो ऐसा हो सकता है कि पेपर के लास्ट में मैथ्स में कोई सवाल ऐसा था जो आसान था, बाकी बच्चे वो करके आ रहे होंगे, हम छोड़ के आ रहे होंगे। तो हम सबसे पहले सारे पेपर के इजी इजी क्वेश्चंस करेंगे करेंगे।
सीक्वेंस क्या रखनी है, फिजिक्स पहले, केमिस्ट्री, मैथ्स, कौन पहले, जो आपको अच्छा लगता है। जिस सीक्वेंस को आप साल भर से, दो दो साल से फॉलो करते आ रहे हैं, उसी सीक्वेंस को आप वहां पर फॉलो करें। हर इंसान की सीक्वेंस अलग-अलग होती है, आपको दूसरों की सीक्वेंस फॉलो करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अपनी सीक्वेंस फॉलो करें। बड़ा next is make habit of reading questions cautiously. Questions को आराम से, इत्मीनान से पढ़ो। सवाल समझना ही, सवाल समझना ही सवाल पूरे सवाल को करने के 50% के बराबर है। आईआईटी एडवांस का अगर आप सवाल समझ गए हो, दिमाग में मैप बन गया है, दिमाग में तुमने कैलकुलेशन कर ली है, ये सारी की सारी कहानी जो है ये इसका कंट्रीब्यूशन पूरे सवाल को करने में 50% है। तो सवाल को आराम से पढ़ें, इत्मीनान से पढ़ें। जेईई मेन के सवालों को हम सिर्फ एक बार पढ़कर ही आंसर निकाल लेते हैं, निकाल निकाल भी रखे हैं अपन ने। इसका अर्थ नहीं कि आईआईटी एडवांस का सवाल ऐसा होगा, हो सकता है कि आईआईटी एडवांस का सवाल आपको दो बार भी पढ़ना पड़े। सो आराम से कॉशियसली सवाल को पढ़ें और सवाल को पढ़ते पढ़ते मैप बनाएं। सवाल आईआईटी एडवांस के बड़े होते हैं, बड़े होते हैं, तो कई बार है ना, पहले नीचे पढ़ते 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 नीचे आए तो पहले वाली बात भूल गए। इससे अच्छा दिमाग के अंदर मैप बनाते चलो कि ये सही आ गया, इससे ये आ गया, इससे आगे मैं कर लूंगा। तो ऐसे केस में इस बात का खास तौर से ध्यान रखेंगे, सवालों को पढ़ने पर खासा जोर दें। सवाल उतने आसान नहीं होंगे जितने आपके जेईई मेन के होते हैं। सवालों को पढ़ने में समय लगता है और हमें कौन से सारे करने हैं, हमें तो वैसे ही सवाल कम करने। नेक्स्ट is, ये बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसको तो तुम लोग बड़ा अपनी जहां पर भी तुम बैठकर पढ़ाई कर रहे हो उस टेबल के सामने जो दीवार होगी उस पर चिपका लेना। आईआईटी एडवांस के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पेज कोई अगर होगा तो वो वो पेज है जिस पर इंस्ट्रक्शंस लिखे होंगे, जिन पर मार्किंग स्कीम्स लिखी होगी। जो इंस्ट्रक्शंस होंगे और जो मार्किंग स्कीम होगी वो डिसाइड करेगी कि हम पेपर कैसे करेंगे। हम पहले से कोई प्री नोशन लेके जा नहीं सकते, because we know that IIT advance exam is very unpredictable. ऐसे केस में पेपर किस तरह से मुझे करना है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि एग्जैक्टली इंस्ट्रक्शंस कैसे हैं। अगर इंस्ट्रक्शंस में ऐसा लिखा हुआ है, लेट से मैं तो बोल रहा हूं कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं पूरे पेपर में, तो हम इतने बेवकूफ हैं कि हम कोई सवाल छोड़ के आ जाएंगे? नहीं, हम सारे सवाल कर देंगे। अगर सवालों में यह लिखा हुआ है, अगर इंस्ट्रक्शंस में ऐसा लिखा हुआ है कि सही तो प्लस फोर लेट से और गलत तो minus two, again we will get extremely cautious कि यार इतनी बड़ी बेवकूफ़ी ना कर दूं, मैं सवाल गलत कर दूं। अगर मान लो कि मैच दो कलम पे यह लिखा हुआ है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो मैं पक्का विश्वास है कि मैं मैच दो कलम तो करने ही करने हैं। और ऑफकोर्स पूरे सीक्वेंस में सबसे पहले ही मैच दो कलम करना है। कॉम्प्रिहेंशंस में लिखा हुआ है कि मैं नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेट से लिखा हुआ है, तो ऑब्वियस बात है कि मुझे कॉम्प्रिहेंशंस तो करने ही करने हैं। भले मैं कॉम्प्रिहेंशन से डरता हूं, लेकिन कॉम्प्रिहेंशन में नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ऑब्वियस बात है कि मुझे वो करने चाहिए।
More than one correct question में अगर नेगेटिव मार्किंग है तो समझ जाओ कि यार तो बड़ा परेशान करने वाला है। एक तो चारों ऑप्शन चेक करो और उसमें से एक भी ऑप्शन अगर गलत हो गया तो नेगेटिव मार्किंग होगी, तो इसका मतलब ये तो बिल्कुल फंसाने वाला जुगाड़ है, इसका मतलब मुझे इसको सबसे लास्ट में करना चाहिए। लेकिन अगर उसी more than one correct question के साथ में ये लिखा हुआ है कि इस बार नेगेटिव मार्किंग नहीं है, वो तो इंस्ट्रक्शन में लिखा होगा, मुझे तो पता है, अगर ऐसा लिखा हो तो सारा का सारा पासा पलट गया, अब मैं more than one correct question जरूर करूंगा, छोड़ूंगा नहीं। तो पेपर कैसे देना है, क्या स्ट्रेटजी है पेपर देने की, वो कैसे डिसाइड होगा? वो पिच देखकर डिसाइड होगा। उस पिच पर कितने रन बनाने हैं, कितना टोटल मैं डिफेंड कर सकता हूं, ये इस बात पर डिपेंड करता है कि पिच कैसी है। पहले देखो उस पेपर को, पेपर में इंस्ट्रक्शंस कैसे, मार्किंग स्कीम कैसे, इंस्ट्रक्शन और मार्किंग स्कीम की जिसने मास्टरी कर ली वही बच्चा फोड़ेगा। इसलिए मैं फिर से बोलूंगा, खूब सारे मॉक टेस्ट दें, जितना हो सके उतने मॉक टेस्ट दें। जितने आप पीवाईक्यूज करते हो, जितने आप पुराने साल के पेपर करते हो, उनको करते वक्त भी उनके इंस्ट्रक्शन साथ साथ में जरूर पढ़ें कि इस साल में इंस्ट्रक्शन ऐसे थे और अगर ऐसे इंस्ट्रक्शन मेरे सामने आए तो मैं क्या करूंगा। नेक्स्ट is, paper करते वक्त मैं पहले बोल दूं, IIT Advance will test you at extreme level. You will be tested in IIT Advanced in such a way that you had never been tested in life. आज तक तुम्हारा इस तरह से टेस्ट नहीं हुआ होगा जितना आईआईटी एडवांस में टेस्ट करने वाला है। आईआईटी एडवांस का एग्जाम देना भी अपने आप में एक बहादुरी है। तो वो तुम्हारे, तुम्हारे साथ आईआईटी एडवांस का एग्जाम हर तरह से खेलेगा, मेंटली, फिजिकली, साइकोलॉजिकली, हर तरह से खेलेगा। छः घंटे लगातार बैठना फिजिकली टफ काम है, सवाल इतने टफ है, मेंटल प्रेशर ऑफ कोर्स आ गया, सवाल नहीं बन रहे, नहीं बन रहे, नहीं बन रहे, अब क्या करूं, अब क्या करूं, ये हमारे पास साइकोलॉजिकल प्रेशर है। तो फिजिकली, मेंटली, साइकोलॉजिकली हर तरीके से मैं टेस्ट करेगा। तो ऐसे में जो इंसान कूल रहेगा, काम रहेगा, कंपोज्ड रहेगा और जो मान के चलेगा कि ये जो टफ सा पेपर मेरे सामने है, ये पेपर तो सबके सामने है, जो भी ढाई लाख लोग एग्जाम देने आए हैं उन सबके सामने ये वाला पेपर आया है, तो मैं क्यों घबराऊं, मुझे तो पता है कि सबके सामने ये पेपर आया है, बाकी लोग घबराएंगे, वो चंपू हैं, वो घबराएंगे, मैं क्यों घबराऊं। मुझे तो इन सारे के सारे सवालों के अंदर से किसी तरीके से, ये मान लो 108 क्वेश्चन या फिर बड़ा 110 जितने भी क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस में से मुझे वो वाले सवाल करने जो मेरे को आते हैं, एंड that's it. मैं क्यों घबराऊं? जो घबराएगा वो निपट जाएगा, हम नहीं घबराएंगे। तो हो सकता है कि हम किसी ऐसे बच्चे से बेटर कर जाएं जो हमसे पढ़ने में अच्छा हो, जिसने अच्छी पढ़ाई कर रखी हो, जिसने मेहनत कर रखी हो, लेकिन वो घबरा गया हो और हम ना घबराए हो। So stay calm, stay cool, stay composed. बिल्कुल धोनी की तरह, धोनी को अगर मान लो कि बहुत बड़ा टारगेट अगर चेज करना है तो वो गेम को आखिर तक लेकर जाता है और कूल रहता है, कॉन्फिडेंट रहता है, कंपोज्ड रहता है कि ठीक है यार खेल लेंगे, अभी तो चलो खैर उम्र हो गई, बट किसी जमाने के अंदर उसने इस तरह से खूब सारे मैच जिताए हैं, आखिर तक खेलता था, लास्ट मिनट तक फाइट मारनी पड़ेगी अपन को, और लास्ट मिनट तक घबराकर फाइट नहीं मारनी पड़ेगी।
हमें इस तरह से कॉन्फिडेंट फील करना है कि सामने वाला देखे कि यार इतना कैसे कॉन्फिडेंट फील कर रहा है इस एग्जाम के अंदर। जैसे धोनी बैटिंग कर रहा होता है, भले ही आखिरी ओवर के अंदर 20 रन चाहिए हो, लेकिन उसके चेहरे पर जो कॉन्फिडेंस होता है उससे बार बॉलर घबरा जाता है कि यार ओ माय गॉड 20 रन तो बहुत ज़्यादा होते हैं लास्ट ओवर के अंदर, घबराना उसे चाहिए, घबराना मैं रहा हूँ। तो उस धोनी के जो चेहरे पर जो कॉन्फिडेंस है वो देख के बॉलर घबरा जाता है। तो उसी तरह का कॉन्फिडेंस, उसी तरह की कूलनेस, उसी तरह का हमारा हमारा नेचर भी काफ़ी हद तक कंपोज्ड होना चाहिए। पेपर टफ आएगा ही आएगा, उस टफ पेपर में से आसान आसान चीजें छांट के उस पेपर के अंदर किस तरह से बेस्ट दे सकते हैं वो काउंट करता है। तो मेरी तरफ से इतनी बातें थी। आप लोग ढंग से पढ़ाई करें, मेहनत करें, जेईई मेन और आईआईटी एडवांस की जो पढ़ाई है उसको ढंग से बैलेंस करके चलें। आईआईटी एडवांस तभी फोड़ पाओगे जब आप अगले 70 दिन को ढंग से यूज करोगे। बहुत सारे बच्चे फोड़ेंगे, हम उन फोड़ने वाले बच्चों में से हों, ऐसा तभी हो पाएगा जब हम हमारी एक एक मिनट का हिसाब रखेंगे। जब हम बहुत स्वार्थी होंगे, जब हम बहुत ज़्यादा लालची होंगे, तब जाके हमारी बात बनेगी। बाबा टाइप बन के बात तो नहीं बनने वाली है। सो मैं फिर से कहूँगा इस बात को कि मेहनत करें, फोकस्ड रहें, इंपल्सिव रहें, शार्प रहें, कूल रहें, कंपोज्ड रहें और आईआईटी एडवांस के एग्जाम के अंदर इंस्ट्रक्शंस को, मार्किंग स्कीम को ढंग से पढ़ें, अच्छे से पीवाईक्यूज करें, समय बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। और इन सब बातों पर फॉलो करोगे तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग आईआईटी एडवांस के अंदर बहुत अच्छी रैंक लेकर आओगे। हमारी तरफ से इतनी सब बातें। हम लोग ज़रूर ये चाहेंगे कि हमारे बच्चे आईआईटी एडवांस के अंदर बहुत अच्छा करें, बहुत अच्छी रैंक लेकर आएँ, अच्छी आईआईटीज़ जाएँ। आईआईटीज़ अच्छी ना जा पाएँ तो अच्छी एनआईटीज़ जाएँ, बट अच्छी कॉलेज जाएँ। ये हमारी तरफ से ऐसी हमारी प्रार्थना है, ऐसी हमारी उम्मीद है आपसे। हमारी तरफ से इतना ही। चलिए, ऑल द बेस्ट.